राहूल कांदी और अखलेश यादव को फिर साथ लाने का प्रयास कर रही है पलफी पटेल अब बीजेपी की बड़े की चुनाती तरपदेश में सिरादू विदान सबसीर से समाजवधी पार्टी विदाएं की पलफी पटेल ने कई अटकले शुरू करती हैं अपना दल कमेरा फादी नेता पलफी पटेल ने अखलेश यादव और कॉंग्रेस सांसर राखुल गांदी को लेकर एक एसाब बयान दिया कि सियासी हल्चल तेज हो गई है वही बीजेपी के लिए चुनातियों भी बढ़ सकती हैं महा पंचयक के दोरान राखुल गांदी और अखलेश यादव को साथ लाने पर पलफी पटेल से सवाल किया गया जिसके बाद सबाव विदायक ने कहा मैं पूरा प्रयास करूँगी कि मेरे दोनों बड़े भाई फिर से साथ है मैं प्रेंक गांदी से भी बात करूँगी मैं इस बात से प्रभाबत हूँ कि जब कॉंग्रेस एक ऐसे हालात में थी तो राहूल गांदी ने पूरे भारत की यात्रा करके अपने आप को लोगों की कनेक्ट किया है ये काफी प्रशन सा की योग्य है कॉंग्रेस तो राहूल गांदी पर खुरका रखी अपनी बात वही कॉंग्रेस को लेकर जब उनसे सवाल पूछा गया तो पला भी पटेल ने आगी कहा उनकी पार्टी तो जुड़ गई और लोगों की बीच में कॉंग्रेस को लेकर एक उतासी इंता थी इसकी बज़ए लोग कॉंग्रेस से अब बहुत आश्या दख रही है उनके सड़कों पर चलने से बहुत कनेक्टिविटी महसूस हो रही है कॉंग्रेस को इसका फाइदा 2024 में मिलेगा सबफ विधायक ने मैंनपुरी में प्रचार के लिए नहीं बुलाए जाने पर सपाल हुआ तो उन्होंने कहा मुझे सबफ के ओर से कॉल आई थी मैंने कहा था कि वहाँ जब मेरी आविशक्ता हो तब मुझे बुलाए शायद मेरी उनको आविशक्ता वहाँ पर नहीं लगी मुझे लगता है कि जहाँ पर भी उन्हें मेरी आविशक्ता लगती है वे मुझे आगे की पंक्ती में रखते हैं मुझे कभी कोई कर्शन नहीं रहा क्योंकि अकले शियाद व्टे डिप्टी सीम को खाराने के लिए केवल मेरे उपर दाव लगाया था